हलो दोस्तों आप लोगों का स्वागर है अमरे चैनल पे और आज का वीडियो होने वाला है हाव तो वाच मार्वल मुवी इन और अगर वीडियो आपको लाइक करना चानल पर नहीं हो तो चानल को सब्सक्राइब करना हम स्टार्ट करते हैं हमारी अगर मार्वल सिनेमाटिक युनिवर्स की सबसे पहले फिलम ती आयरन मैन जो रिलीज हुई थी दो में 2008 को और इस फिल्म ने रॉबर्ट डॉनी जुनियर इस आक्टर को पूरा वर्ड में मतलब पेम दे दिया था वरना इस फिल्म के पहले रॉबर्ट डॉनी जुनियर को अ फिल्म हाला कि मार्वल्स ने भी एक रिस्क लेके बनाई थी क्योंकि स्पाइडर मैं के अलावा कोई भी सुपर हीरो की फिल्म मार्वल की इतनी बड़े लेवल पर हिट नहीं हुई थी तो इसलिए उन्होंने आयर मैन और दे इंक्रेडिबल हल्क है दो साती साथ फिल्म में रही थी हला कि पहले आयर मैन हुई सेकेंड नमबर पर देखने से पहले मैं आपको सला दूंगा आप पहले 2003 में रिलीज हुई हल्क फिल्म हला कि यह सिनेमाटिक युनिवर्स का हिस्सा नहीं है लेकिन जब आप इनक्रेडिबल हल्क देखना स्टार्ट करोगे तो उसके स् चुका है और फिर उसके आगे के कुछ फिल्म में रिकाए गए लेकिन अगर आपको एक्जैक्ली हल्क कैसा बनता है और वहां से वह कैसे सूपर हीरो हल्क बन जाता है उसकी पूरी कहानिया आपको हल्क में देखने मिलेगी उसके बाद अब थर्ड नमबर पर पूश्मन रहता है वह उसको मारने के लिए आता है और फिर उनके बीच में लड़ाई होती है और उसके बीच क्या-क्या होता है वह आपको देखना है तो आप आयर्म मैंड टू देखे उसके बाद रिलीज हुई थी थी तो इसको इतना अप्रीशियेट नहीं किया गया थ थे क्योंकि इसमें हमको लोकी और फॉर यह जो दो में क्यरेक्टर से जो आके पूरी यूनिवर्स में बहुत ज्यादा हंगावा मचाते उन दोनों का आपको इंट्रोड़क्शन इस फिल्म में मिलेगा उसके बाद सिक्वेंस में आती है कैप्टन अमेरिका दपस्ट अव तो मतलब यह पहली बार ऐसा था कि बाई सूपर हीरो की इंडिविजुल फिल्म हर बार बनती आ रही है लेकिन मार्वल दे एवेंजल की खासियत यह थी कि एक ही फिल्म में एक ऐसी कहानी बुनी गई जिसमें आयरन मैं हल्क और और कैप्टन अमेरिका जैसे चार-चार सू सारवल फिल्म मानी जाती है उसके बाद 3 में 2013 को रिलीज हुई आयरन मैं 3 तो इसमें ऑबियस है कि एवेंजल के बाद कई सारी चीजे है जो बदल जाती है मतलब आयरन मैं की लाइफ में तो उसके कुछ आपको इस फिल्म में देखने मिलेंगे और सच बता रहा हूं कि यह हिर भी आयरन मैं के बाद बेस्ट फिल्म थि इसके बाद य कई यही उपालद के साथ हुआता लोगों को पसंड नहां आयफाही भी अगर outer की यूनिवर्स को समझना है तो यह फिल्म बहुत इंपोर्टेंट है इसकी जो मैंने करेक्टर है उसका continuation है तो वह उसके लिए आपको यह फिल्म देखने ही पड़ेगी उसके बाद आती है Captain America The Winter Soldier तो यहां पर हाला कि Captain America जो है वह आपको पता ही चल गया है कि सारे सूपर हीरो जो है वह नीक फ्यूरी के अंडर एक शिल्ड नाम की जो organization रहते है उसके लिए काम करने तो इसमें कई सारी ऐसे ट्विस्ट अंट तरंस आपको देखने को मिलें और वाकई में मैं कहूंगा कि Captain America का स्टैंडर जो है वह फिर्स्ट आवेंजर से विंटर सोलजर के लिए बहुत ज्यादा पढ़ गया उसके बाद आई Guardians of the Galaxy तो Guardians of the Galaxy एक थोड़ी सी स्टार वर्स चैसी फिल्म थी मतलब यह Avengers Age of Ultron नहीं देखेगा क्योंकि Avengers Age of Ultron में भी ऐसे दो characters introduced किये गए वो जो पूरी series में आगे चलते हैं तो उसमें की Wanda जो है जिसका आपने जिकर भी सुना होगा बहुत सारी फिल्मों में तो उसकी स्टार्टिंग इस फिल्म से हो भी इसके बाद आती है अगर आपने मक्ही फिल्म देखी है तो उसके बाद कोई मतलब मक्ही के टाइप के ऐसी अच्छी फिल्म लगयोगी तो एंट मैंने क्योंकि इसकी बहुत हद तक जो कन्सेप्ट है वह सिमीलर है मतलब कन्सेप्ट की बात नहीं कर रहा हो कि यहांth ऑः च्छोटा सा एक जैसे मखी चोटी सी मखी रएक वर की इतनी सारी कर तती करता मतलब एक fantasy film भी थी super hero film भी तो यह भी बहुत मज़ेदार फिल्म थी comedy एक्षन थी हर चीज इसमें मसाला भरा हुआ था इसके बाद आई Captain America Civil War दोस्तों मैं सच बता रहा हूं मेरे को यह फिल्म का नाम Captain America क्यों रखा गया यह आज तक नहीं समझाया क्योंकि अगर यह एक ऐसी फिल्म है यह अगर आपने मिस की न तो मैं कहूंगा कि Avengers की आपने सबसे बड़ी फिल्म मिस कर दी इसमें हाला कि कोई विलन नहीं होता है मतलब विलन होता है कहानी में ऐसा नहीं कि विल इसके उपर लड़ाई है वह इतनी लगी मतलब मैं सज बता रहा हूं मैंने बैटमेन वर्से सूपर मैं से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन लगा थे जो मेरे बिलकुल पूरे नहीं हो पाए जो इस फिल्म ने पूरे किया और इसका नाम Captain America क्यों रहा है मेरे वह समझ न हो जाता है और उसके पूरे के पूरे हाथ जो है वह fracture हो जाता है वह अध्म से पेल링 पकड़ पाता है फिर वह आपने हाथों को सभी करने के लिए जलनी के लिए निकल जाता है और उसके उपर पुरी ये फिल्म है उसके बाद आई थी Guardians of the Galaxy 2 यहां पर सीधा सीधा बात है कि जो Guardians of the Galaxy में दिखाया था उसकी जो कहानी है उसको इन्होंने आगे चलाया है Guardians of the Galaxy 2 में और इसके बाद आई थी सबसे बेस्ट फिल्म Spider-Man Homecoming स्पाइडर मैन एक ऐसी सीरीज रह चुकी है कि इसकी जब भी कोई फिल्म आई है वह सुपर डूपर हीटी हुई है और यह स्पाइडर मैन एक अलग तरीके का स्पाइडर मैन लोगों को दिखाया गया था हाला कि अगर आप सिक्वेंस वाई जाओगे तो तीन अब तक स्पाइडर मैन उसकी आगे आपके साथ बात करूँ गा और उसके बाद एक बनाई थी थी निया क्यों को एक अब यह homecoming जब मैं देखने गया तो मेरे दिमाग में खयाल आया Amazing Spider-Man का जो second part था उसको ऐसे beach में छोड़ दिया गया था तो मुझे यह नहीं समझा है कि यह लोग उसी film को continue क्यों नहीं किये उन्होंने यह film क्यों बनाई अभी इसका exact answer आपको फिल वीडियो में आगे मिलेगा Iron Man जो है वो इसको mentor बनके इसको guide करने की कोशिश करता है और वो सब है इसमें आपको Iron Man को भी देखने को मिलेगा इसके बाद आई Thor Ragnarok और यह एक फिल्म ती जिसने थौर को एक अलग लेवल पर लेके गया क्योंकि थौर रैगना रोग जब रिलीज हुई तो किसी ने नहीं बोला कि यह Marvel Universe की बेकारत फिल्म है क्योंकि यह one of the best film है अगर आप भी देखोगे और इसमें लिटरली पूरा थौर का आउतारी चेंज कर दिया उसके लंबे बाल हटा दिये उसको स्टाइलिश लुक दे दिया यहां तक कि यहां पर आप लोकी के करेक्टर को देखोगे तो आपको थोड़ी से सिंपेदी है यह पहली मार्वल्स की बोलो सुपर हिरो की बोलो ऐसी फिल्म है जो ऑसकर नॉमिनेट हुई बेस्ट फिल्म के लिए नॉमिनेट हुई सेकेंड तिंग यह ऐसे फिल्म ती जिसमें ज्यादातर ब्लैक लोगों को दिखाया गया है और उसके बावजुद यह एक बहुत ब बाद आई Avengers Infinity War Avengers Infinity War एक ऐसी फिल्म थी इसका क्लैमेक्स इतना हिला देने वाला था मतलब सही बता रहा हूं अब तक मैंने इतनी सारी Avengers की बोलो या सूपर हिरो की फिल्म में देखी लेकिन जैसा एंड Avengers Infinity War का ऐसा किसी फिल्म का नहीं देखा और अगर आपने अभी तक Infinity War नह था है थैनोस की जो पूरता इसमें दिखाई और उसकी जो पॉवर दिखाई यह वह सही में खतरनाक थी और उसके बाद फिल्म आई Ant-Man and the Wasp मतलब इसमें ऐसा दिखाया है कि Ant-Man and the Wasp की जो कहानी है वह ऐसे समय में चल रही थी क्योंकि Avengers Infinity War में आपको Ant-Man नहीं दिखेगा तो वहाँ पर आपको Ant-Man नहीं दिखेगा तो आप सोच में बजबूर हो जाओगी कि भाई इसमें Ant-Man क्यों नहीं दिखाए क्योंकि हुआ है इसके बाद आई Captain Marvel तो मुझे तो लगा था Infinity War के बाद यह Ant-Man और Captain Marvel आएगी मुझे पता ही नहीं था उसके बाद मुझे लगा टारेक एंड गेम आएगी लेकिन जैसी Ant-Man का एंड गेम में बहुत बड़ा मतलब एक रोल है वैसी Captain Marvel का भी बहुत बड़ा रोल होने वाला था एंड गेम में तो इसलिए Captain Marvel की फिल्म जस्ट एंड गेम के पहले इनोंने रिलीज की और यहां तक मतलब जितनी भी फिल्म में आप देखोगे उसमें निक फ्यूरी की एक आग जो है वो एक आग पर हमेशा पट्टी बांधा रहता है तो उसके पीछे का रीजन क तो मेरे को इसलिए बोलते को भी हसी आ रहे थी और उसके बाद आई Avengers Endgame Avengers की अब तक की सबसे बड़ी इस फिल्म को लेके लोगों का जो रियक्शन था वो थोड़ा मिला जूला था क्यूंकि लोगों को एक्सपेक्टेड था जब इंफिनिटी वार देखके वह लोग लोग मतलब इंतजार कर रहे थी फिल्म का उनको एक्सपेक्टेट था उतनी बड़ी action-packed यह फिल्म होगे मेरे को परसनल ये फिल्म इंटरवल तक बहुत बोल की और स्पेसिफिकली इसका जो क्लामेक्स का सीन है क्लामेक्स में जो थैनोस और थैनोस के साथ वाली जो फाइट दिखाई है वो एकदम उसम थी उसमें कोई कमी नहीं थी और उसके बाद कुछ टाइम ट्रैवल के कुछ चीजे बताई गई है कुछ चीजे है जो आप इंटरनेट पर ढूंड़ों के तो आपको मिल जाएगा अभी इसके बाद आई स्पाइडर मैन की पार फ्रॉम हो तो कुछ ऐसी चीजे होती है जिस वज़य से स्पाइडर मैन के उपर ज्यादा जिम्मेदारी आती है और फिर उसके चलते कुछ चीजे होती है और वह आपको फार फ्रॉम में देखने को मिलेगी और मेरे हिसाब से परसनली मेरे को होम कमिंग से ज़्यादा इंटरेस्टिंग यह लगी क्योंकि इसमें जिस तरीके से उसका क्यरेक्टर को मैच्वर्ड बनाया गया है वह बहुत अच्छा लगता है उसके बाद आई ब्लैक वीडो अभी हाला कि ब्लैक वीडो जो है यह यूनिवर्स में कई कानेक्ट नहीं होती है क्योंकि यह ब्लैक वीड़ो का प्रिकरल है मतलब ब्लैक बीडो जैसे आयरं मैं की फिर्ससे कैसे डर्म बना ब्लैक वीड़ गिडो कैसे क기रेक्टर के इसके बाद आई पाच नोवेंबर 2021 को इटर्नल अभी इटर्नल से एक ऐसी सूपर हिलों की फॉज है इटर्नल कोई एक बंदे के उपर फिल्म जैसे शैंग ची जो है वे बंदे की कहानी लेकिन इटर्नल जो है वह पूरी एक ग्रूप की कहानी है एक ग्रूप मतलब हमारी य इसी है कि दुणिया में क्या चल रहा है मतलब धरती पे चल उससे उनको कोई लेना देना नहीं है इनको सिर्फ एक amazing पर भेजा गया है कि जो debiance है जोThen Alice group है उन से इनको सामना करना है कि उन से धरती को कोई नुक्सान ना पहुचे बागी धरती पर कुछ भी ओर रहा है उसस उनको कोई लेना देना नहीं है तो इसके बाद आई थी 17 डिसेंबर 2021 में Spider-Man No Way Home एक ऐसी फिल्म है यह फिल्म अगर आप Eternals के बाद तुरन देखने की कोशिश करोगे तो आप इस फिल्म का बहुत एहम हिस्सा मिस्स कर दोगे अब इसके पीछे का रीजन क्या है यह मैं बताता हो क्योंकि No Way Home का अगर अपने ट्रेलर देखा होगा तो ट्रेलर में आपको साफ साफ दीख रहे हैं कि पुराने फिल्म के कुछ विलन्स दिखा है तो अगर आपने वो पुरानी फिल्म में नहीं देखी और डिरेक्ट लिए आप No Way Home पे कुद गए तो आपको फिल्म देखने में मजा नहीं आएगा तो खेर इस फिल्म की बात करने से पहले हम बात करते हैं आप सिक्वेंस वाइस अभी आप देखी रहे हो तो स्पाइडर मैन की ओरीजनल फिल्म जो 2002 में रिलीज हुई थी सबसे पहले वो देखिए इसम को टेकनोलोजिकली आप देखो तो बहुत आपको अच्छी लगेगी आज भी 2002 की फिल्म मतलब 20 साल पुरानी फिल्म होके भी आपको ऐसा लगेगा नहीं कि यह पूरानी फिल्म है इसमें एक्चुली तीन दोस्तों की कहानी है मेरी जैन पीटर परकर और इनका एक दोस्त है इन तीनों की कहानी है और इनका एक तरह से लाव ट्रेंगल भी रहा है तो यह पहली फिल्म थी इसके बाद आई थी 2004 में स्पाइडर मैं 2 तो स्पाइडर मैं 1 में कुछ चीज़े हो जाती है कॉंसिक्वेंसे हो जाते हैं उसके वज़े से उसका दोस्त है और पीटर पालकर इसमें कुछ दुश्मनी हो जाती है और उसके कुछ नतीजे हमको स्पाइडर मैं 2 में देखने को मिलते हैं और स्पाइडर मैं 2 में देखा था डॉक्टर ऑक्टोपस को मतलब स्पाइडर मैं 9 होंके तो वह डॉक्टर ऑक्टोपस जो है वह स्पाइडर मैं 2 के विलन थे ये भी एक साइंटिस्त है और कुछ एक्सपरिमेंट के दर्मयान कुछ ऐसा हो जाता है कि वो हीरो से विलन बन जाते हैं और इसके बाद आई थी स्पाइडर मैं पर उन्हों ने उस फेल्म को कैंसल किया और इन्होंने एक युनिवर्स क्रियेट किया जूलाई 2010 में आई थी अमेजिन स्पाइडर आगे क्यों नहीं बढ़ा है वही चैरेक्टर्स को लेकर चलो एक्टर्स चेंज कर लेकिन वही चैरेक्टर्स को लेकर क्यों नहीं बढ़ा है अभी इसका रीजन जो है वह आपको मिलेगा आपने अगर आम इजिंग चैरेक लिए तो इसके बाद वापस तो सुझा होगा अप आप X-Man series जो है X-Man series की कोई एक फिल्म मतलब जो फस्ट एक्स-man series फिल्म आई थी वह भी आप देख लोगे तो भी चलेगा और अगर आपने X-Man series को देखा ही नहीं है और आप Marvel Universe जैसी कोई series आपको देखनी है तो आप X-Man पूरी सीरीज देख लीजिए अगर आप चाहते हो कि उसके ऊपर एक प्रॉपर रेडिकेटेड वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट में पता है मैं उसके ऊपर भी पूरा डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा लेकिन एक कोई तो फिल्म यार फिर्स्ट फिल्मेट लिस जो 14 जुले 2000 में यह रिलीज हुई थी वह आप देख लीजिए और इसके बाद आप डॉक्टर स्टेंज इन दा मल्टिवर्स ऑफ मैंडनेस देखी क्योंकि उसका एक एहम क्यरेक्टर एक्समें सीरीज का जिसका मैं रिविलेशन नहीं करना चाहता हूं उसका इस कहानी में है कोटा सा सहबाग है और इसके बाद आएगी 8 जुलाए 2022 को थौर लव एंड थेंडर वो देख लीजिए अगर यह वीडियो आप थौर लव एंड थेंडर देखने के बात देख रहे हो तो जितनी भी फिल्म है स्टार्टिंग से आपकी मेस हुए वह आप देख लीजिए और आने वाली जैसी फिल्में आएंगी मैं आपको इस चैनल पर अपडेट दूंगा तो बस आज की वीडियो में इतना ही अगर वीडियो आपको अच्छा लगए तो वीडियो को लाइक करना चानल पर नहीं हो तो चाहते हो कि इसी तरह से और अलग-अलग फिल्मों के और बाइ